असलाम अलेकुम गाइस वेलकम टू माई चानल तो आज मैं करते हूं 60 आई मेकप लोग और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आएं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना यह वीडियो लास्ट जरूर देखना ऐसे ही मैं आई वीडियो अप्रूट करती रह कंसीलर को अच्छे से ब्लेंड करने के बाद मैंने कॉम्पैक्ट लेकर मैं अपने कंसीलर को अच्छे से सेट कर रही हूं स्वीस ब्यूटी का कंसीलर काफी ज्यादा अच्छा है एक दम मेरी शेट का ही है एक दम अच्छे से मैच करता है मुझे तो मैंने दूसरी आंग पर भी जल्दी से इसको अप्लाए कर लिया है फिर मैंने लिया एक इंसाइट की कंसीलर पैलेट और इसमें मैं डार्क से अप्लाए करना है इसके बाद मैं ले रही हूं एक ब्रॉण आईशाड़ो और इसको मैं इसके ऊपर ही अप्लाए करूंगी क्योंकि वह क्रीम था और यह आईशाड़ो पाॉडर है तो अच्छे से सेट हो जाएगा ट्रांसफर नहीं होगा इसके बाद मैं ले रही हूं स्मॉल ब्लैंडिंग ब्रश और उसको इन अच्छे से ब्लेंड करूंगी ताकि कोई भी हार्स लाए ना रहे इसके बाद मैंने वही स्वीसब्mm का इस कड्री निलिंफ पर सप्प्लाइघ करूंगी और करूंगी पुलाव करनी है फिर मैंने ब्रस लिया है कि कुली लुक आने के लिए अच्छे से कुड़ करूं काफी जादा अच्छा लग रहा है कर्ष को डॉक अने के बाद मैंने एक ब्यूटी ब्लेंडर से लेकर इसको ब्लेंड कर रही हूं और कॉमपैक लेकर इसको सेट कर दूँगी ताकि कंसीलर अच्छे से सेट हो जाए और कंसीलर अपनी जगे से हटेगा भी नहीं क्रीज भी गर्ष नहीं आएगी इसलिए आ अपने भी सेट कर लेना गंसीडर को चैसे मैंने स्मॉल ब्रेंडिंग ब्रश भाही लेकर ब्रॉण शेड लेकर फिर से अच्छे से ब्लेंड कर रही हूं फिर से मैंने कंसीलर लिया है और उसको मैं फिर से अप्लाइ कर रहे हूं कट क्रीस पर फिर एक फ्लफी ब्रॉश लेकर कॉम्पाक्ट लेकर फिर से इसको अचिसे सेट कर लूँगी फिर मैंने लिया है पेन आईलाइनर और इससे मैं आईलाइनर ड्रॉव कर लूँगी ज्यादा बिग आईलाइनर भी आपको ड्रॉव नहीं करना है और ज्यादा मोटा आईलाइनर भी आपको ड्रॉव नहीं करना है थिन आईलाइनर आपको ड्रॉव करना है इणर कॉर्nor के पास भी मैं आईलेनर लगा रही हूं चोटा सा आपको इनर कॉर्ण leads के पास भी आईलेनर लगाना है और मैं आईलेनर के नीचे एक और लाइन दाल रही हूं आई-लाइनर से ही कुछ इस तरीके से आई-लाइनर लग रहा है फिर मैंने आई-शेड़ो पैलेट में से एक लाइट शेट लिया है उसको मैं इन ओपनर के पास और आई-लाइनर के बीश में अप्लाई करूंगी और ब्रॉबन के नीचे भी मैं अप्ला करूंगी फिर मैंने आई-लाइनर लेकर वाटर लाइन के पास लेकर जांगी थोड़ा उसके ब्लैक आई-शेड़ो लेकर मैंने आट्रो कोनर के पास लगाया है वाटर लाइन के नीचे और आई-लूक कुछ इस तरीके से लग रहा है काफी जादा एजी सिंपल साई-लूक ह है और अगर आपको यह लूक अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे इस वीडियो को आपको लाइक शेर और कॉमेंट और सब्सक्राइब करना मत बूलना प्लीज कर देना और कॉमेंट में जबर बताना कि आपको नेक्स कॉन सा लूक देखना है बाई